Hey guys, my name is Virendra Singh, I am an educator and welcome to this particular session. इस YouTube channel पे भी आपका स्वागत है। तो जी हाँ, C S I R का इंतज़ार आपको काफ़ी दिनों से था और एग्जामिनेशन डेट जो है C S I R की आ चुकी है, जो कि सेवनटीन्थ ऑफ सितंबर को है। दो शिफ्ट में ये एग्जाम होने वाला है, एक मॉर्निंग शिफ्ट और एक इवनिंग शिफ्ट। तो अकॉर्डिंगली जो है जिस भी शिफ्ट में आपका एग्जाम है आप जो है वो एग्जाम दे सकते हैं। अगेन यहाँ पे भी जो स्कोर होगा वो नॉर्मलाइज होने वाला है, तो वो चीज़ें जो है फ्यूचर की बात है। फिलहाल के लिए जो है आपने अपनी मेहनत जो है वो कर रखी है। So to be very true कि अगर आपने पहले छः महीने जो मेहनत करी होगी तो आपके ये दो तीन दिन जो है वो दो तीन दिन जो बचे हुए हैं इसमें कोई ज़्यादा एफर्ट की ज़रूरत नहीं बची होगी। अगर आपने छः महीने एफर्ट किया है तो दो तीन दिन से ना एफर्ट करने से ज़्यादा कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है या ज़्यादा कुछ इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाला है। और अगर छः महीने आपने कोई एफर्ट पुट ही नहीं किया, कोई मेहनत ही नहीं किया, तो दो तीन दिन में भी आपको ज़्यादा कर नहीं पाएंगे। अल्टीमेटली जो है आपके जो प्रीवियस एफर्ट्स है वही अल्टीमेटली रोल प्ले करेंगे। ये दो तीन दिनों में, चार दिनों में तुक्के से क्वेश्चन सॉल्व होंगे, कॉन्सेप्ट से नहीं। और तुक्के से C S I R निकलना तो इम्पॉसिबल के बराबर है, ठीक है ना। सो तीन चार दिनों में, जैसा कि आपको लगता है कि तीन चार दिन में जो है हम C S I R crack कर लेंगे या ऐसे कर लेंगे, ये पॉसिबल नहीं होता। बट कुछ strategy होती है कि हमारी छह महीने की जो मेहनत है वो बेकार न जाए, और सिक्स मंथ एफर्ट जो है वो लॉस ना हो, तो उसके लिए सम strategy is there कि आखिर जो है हमने जो मेहनत करी उसको कैसे हम और ज़्यादा इन्हांस कर सकते हैं। उसी के ऊपर बात करने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ तो आप जो है नो न्यू क्वेश्चंस, आप कोई भी नया क्वेश्चन सॉल्व ना करें। सेकंड, नो न्यू कॉन्सेप्ट्स। अभी क्या है ना कि आपको जो भी नए कॉन्सेप्ट्स, नए क्वेश्चंस जो बनेंगे जो नहीं बनेंगे वो देखेंगे, तो ये दोनों ही चीज आपके कॉन्फिडेंस को डाउन करने वाला है। आपके कॉन्फिडेंस को डाउन करेगा, डिक्रीज करा देगा। आपको लगेगा कि अरे यार ये जो कंडीशंस बन रहा है, ये नया क्वेश्चन किसी ने दिया, देखा आपने कहा ये तो बना ही नहीं, और कॉन्फिडेंस जीरो। कोई कॉन्सेप्ट आपने देखा, अरे यार इसने ही तो ये टॉपिक पढ़ा, मैंने नहीं पढ़ा, कॉन्फिडेंस जीरो। अभी के दिमाग में ये न्यू कॉन्सेप्ट का पंगा भूल जाइए, क्योंकि याद रखे रहे कि C S I R exam हो कोई भी एग्जाम हो, करीब करीब सेवेंटी टू एटी परसेंट जो लेवल है वो क्या आता है, वो आपके जो है कोर कॉन्सेप्ट से ही आते हैं। जो एक्सपेरिमेंटेड, मतलब जो कहते हैं न्यू कॉन्सेप्ट्स या न्यू चीजें से जो होती है उससे ज्यादा से ज्यादा टेन परसेंट क्वेश्चन आते हैं, और टेन परसेंट से आप सेलेक्ट नहीं हो सकते। सेलेक्ट आप इन्हीं कोर कॉन्सेप्ट से ही होंगे। सो फॉर that one आपको कोर कॉन्सेप्ट्स पे फोकस करना बहुत ही जरूरी है।
So please try to do that. Apart from this, आपको क्या करना है कि नो कोई भी ये चीज़ें ना करे। अभी अगर दो दिन आप पढ़ना चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ रिकॉलिंग पे फोकस करें। रिकॉलिंग और रिवीजन जितना ज़्यादा कर सके उतना करें, क्योंकि यही जो है आपके एग्जामिनेशन में हेल्प जो है करने वाला है। So try to do those things. Apart from this, अगर आप जो है अगले C S I R में अपीयर हो रहे हैं तो आपको पता है कि there is a three sections, A, B and C. आपको समय मिलते हैं एक सौ अस्सी मिनट। इस एक सौ अस्सी मिनट को जो है प्रॉपरली डिवाइड करें, लगभग नब्बे से सौ मिनट डिवाइड करें आपके सी के लिए, पचास मिनट से आसपास दे आप बी के लिए, और ए के लिए जो है लगभग लगभग अगर आप देखेंगे तो थर्टी मिनट is enough. इस तरीके से किस सेक्शन पे कितना टाइम देना है आप स्लॉट के हिसाब से चलेंगे तो आपके लिए काफी इजी होगा। अगर आप देखेंगे तो सी क्वेश्चन में लगभग लगभग पचहत्तर क्वेश्चन है, जिसमें कि आपके वो स्कैन करने में ही जो है वो दस मिनट लग जाएगा कि कौन सा क्वेश्चन मेरे काम का है कौन सा नहीं है। उस केस में आपको सिर्फ अस्सी मिनट या नब्बे मिनट मिलेगा पच्चीस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो हार्डली अगर मैं बोलूँ तो थ्री या थ्री पॉइंट फाइव मिनट जो है वो आपको पर क्वेश्चन मिलने वाले, इतना ही मिलेगा पार्ट सी के लिए। अगर पार्ट बी में जो है आप पैंतीस क्वेश्चन है, अगर स्क्रीन आउट करने के लिए पचास क्वेश्चन है, आपको हर एक क्वेश्चन जो है पढ़ेंगे एक मिनट में, वो जनरली ऐसा क्वेश्चन होता है कि सॉल्व होने वाला होगा या तो नहीं होगा। अगर आपसे नहीं बन रहा है तो आगे बढ़ जाइए। पार्ट ए के लिए जो है आप कुछ स्पेसिफिक सेक्शंस को, जैसे कि सीरीज के सेक्शंस है, सिलोजिज्म के क्वेश्चंस है, या जो डायग्राम के क्वेश्चंस होते हैं, रीजनिंग वाले जो क्वेश्चंस होते हैं, डायरेक्शन के क्वेश्चंस हैं, जो भी आपको टॉपिक्स आते हैं चार पाँच दस what ever, उनको सेलेक्ट कर सकते हैं। देखो मैं आपको बार बार ये कह रहा हूं कि याद रहे कि नेगेटिव जितना कम करेंगे उतना आपके लिए बेहतर है, क्योंकि सी सेक्शन में अगर आपने अट्ठारह क्वेश्चन भी सही कर लिया तो अट्ठारह, या आप अगर अट्ठारह से बीस क्वेश्चन आपने सही कर लिया, मैं अगर बीस की बात करूं तो बीस क्वेश्चन आपने सही कर लिया तो लगभग अस्सी, आप पच्चीस नहीं सिर्फ बीस, इसमें अगर आपने बीस सही कर लिया तो आपका अस्सी, बीस दूना चालीस, और इसमें अगर आपने पांच भी सही कर लिया तो ये हो जाएगा दस। ये देख रहे एक सौ तीस नंबर, मतलब आप बहुत आगे हैं। इसमें से अगर आप देखोगे बीस, आप पैंतीस के चक्कर में मत पड़ो पार्ट बी के, बीस करो लेकिन एक सौ दस परसेंट सही होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट करेक्ट। यहीं पे पार्ट सी में पच्चीस के पीछे मत पड़ो, बीस करो लेकिन हंड्रेड परसेंट सही हो। एंड ए में पूरे के पूरे जो है वो उस पता लगा ज्यादा करने के चक्कर में हम नेगेटिव कर देते हैं, और बी सेक्शन में ऐसा बहुत बार होता है कि हम तीस क्वेश्चन कर जाते हैं, पैंतीस क्वेश्चन कर जाते हैं और पता चलता है कि आ ही नहीं रहा है या गलत हो गए सारे के सारे। सो, अगर आप देखोगे इसी क्वेश्चन में या इसी कंडीशंस में जब हम मैं बात करूं, एक पर्सन है पर्सन वन और एक पर्सन है टू, पर्सन वन ने पार्ट सेक्शन में किया पांच क्वेश्चन, जो पांचों के पांचों सही थे, दस नंबर। पार्ट बी में उसने किया अट्ठारह क्वेश्चन, अट्ठारह ये भी सही थे, थर्टी सिक्स। और पार्ट सी में किया इसने अट्ठारह क्वेश्चन, अट्ठारह सही थे और ये था आपका सेवेंटी टू। ये देखेंगे तो लगभग लगभग कितना हो जा रहा है ये आपका, या मैं इसको उन्नीस ले ले रहा हूं बी में, सो that some easy हो जाए, तो ये हो जाएगा आपका सात चार एक सौ बीस नंबर प्लस पार स्कोर है, क्वालिफाइड। सोचो पार्ट ए में फाइव उन्नीस अट्ठारह से भी काम किया। अगर इस किसी ने ए में पांच क्वेश्चन सही किया, ठीक है ना, आप यहीं पे समझिए कि ज्यादा क्वेश्चन के चक्कर करने के चक्कर में सही तो पांच किया बट इसने गलत दो कर दिया। अब यहाँ पे क्या कि पार्ट बी में इसने सही तो बीस किया लेकिन गलत जो है वो दस कर दिया तीस करने के चक्कर में, और सी में जो है इसने सही तो बीस किया बट पांच गलत कर दिया। तो अब देखो इसके हिसाब से सही के हिसाब से पांच दूना दस, ठीक है, बीस के हिसाब से बीस दूना चालीस और सी के हिसाब से बीस चौका अस्सी। यहां पे बनने चाहिए थे थर्टी, एक सौ तीस नंबर बनने चाहिए थे इस बंदे का एक सौ तीस नंबर, लेकिन बनता नहीं। रीजन बीइंग that कि यहाँ पे जो है नेगेटिव हो जाता है, दो का नेगेटिव जो है वो वन, दस का नेगेटिव माइनस फाइव और फाइव का नेगेटिव माइनस फाइव, यानी माइनस इलेवन नेगेटिव। तो एक सौ तीस में से इसका माइनस इलेवन कर देंगे, ठीक है ना, तो यहाँ पे जो है कंडीशंस क्या बन गया, ये आ जाएगा एक सौ उन्नीस। तो अगेन आप देखेंगे कि नेगेटिव करने से कितना इंपैक्ट पड़ता है, एंड that's why आप जब भी क्वेश्चन सॉल्व करें तो सही करने की कोशिश करें, गलत करने की नहीं। तो जब भी आप एक्यूरेसी में आप भले ही कम क्वेश्चन कर रहे हैं, देखिए कितने कम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी जो है ये टोटल जो है सात क्वेश्चन, तीस क्वेश्चन और पच्चीस क्वेश्चन ऑप्ट किया था, लेकिन फिर भी कम नंबर आ रहा है। लेकिन इसने जो है टोटल कितने किए, फाइव, नाइनटीन एंड आपके एटीन, फिर भी ज्यादा नंबर आ रहा है because of positive. So try to identify that कि आप जो है किस तरीके से क्वेश्चंस को ऑप्ट कर रहे हैं और कितने ऑप्ट कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा जो एक इंपॉर्टेंट चीज ये हो जाती है कि जब भी आप क्वेश्चन को ऑप्ट कर रहे हैं सो आपके पास पार्ट सी को सबसे पहले करें नब्बे मिनट देके, फिर पार्ट बी को और फिर पार्ट ए को, नब्बे मिनट के आसपास इसको, पचास मिनट के आसपास इसको और थर्टी मिनट के आसपास इसको देना है, ठीक है। सी सेक्शन सॉल्व करते वक्त आपको एम एस डी का जो है वो यूज करना है, यानी match of the following question सबसे पहले करें, फिर स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन करें, फिर डायग्रामेटिक क्वेश्चंस करें, फिर आपके experimental questions and then numerical questions and then experimental questions. तो ये जो है आप ऑर्डर रख सकते हैं क्वेश्चन सॉल्व करने का। कई सारे ट्रिक्स होते हैं, उन ट्रिक्स के बारे में भी आप देख सकते हैं, जिसको मैंने ओ बी सी के साथ बताया हुआ है। ओ बी सी में मैंने एक वीडियो ऑलरेडी दे रखा है, अगर आप पढ़े हैं तो ठीक है, नहीं पढ़े हैं तो जाके देख लीजिएगा, ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड।
and basic knowledge and common sense. ये तीनों चीजें कैसे C S I R को हेल्प करती है ये आप खुद पढ़ेंगे तो खुद आपको समझ में आ जाएगा। इसका यूज जरूर करिएगा C S I R examination में। तो ये सारी चीजें जो है ऑप्ट कर सकते हैं। इसके अलावा C S I R जब भी आप सेंटर पे एंट्री करें तो try to avoid negativity, negativity को अवॉइड करें, नेगेटिव पीपल्स को अवॉइड करें। कैरी आप जो एक रात पहले ही जो है लोकेशन एंड ऑल को चेक कर ले कि कहाँ पे लोकेशन क्या नहीं है, ताकि आप जो है लास्ट मिनट में रश में जो दिमाग में टेंशन होता है उस चक्कर में कॉन्फिडेंस क्वेश्चन गलत होते हैं वो ना करें। एंड अल्टीमेटली जब एग्जाम शुरू होने से पहले या तो आप वॉशरूम में जाएं या तो जहां पे भी आप अपने सीट पे ही क्यों ना बैठे हो, जब भी क्वेश्चन शुरू होने से just before five minutes, just before five minutes just close your eyes and say to yourself, I can do it, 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 I can do it. ये कम से कम जो है बीस से तीस बार बोलिए। जब बोलेंगे close your eyes, just do it, just say it right now. अभी भी आप कहेंगे तो आपके अंदर एक पॉजिटिव स्पार्क आएगा, एक पॉजिटिव एनर्जी आएगी और वो पॉजिटिव एनर्जी जो है आपको हेल्प करेगी C S I R के एग्जाम को पॉजिटिवली क्रैक करने में। So just go ahead and crack C S I R. याद रहे आपका C S I R सिर्फ एक रिजल्ट, एक एग्जामिनेशन है, जिंदगी नहीं है। क्रैक करेंगे तो बहुत बढ़िया है और बिल्कुल ही क्रैक करेंगे because I know that you can do it. क्या आप कर सकते हैं? येस और नो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और कैसा लगा ये वीडियो ये भी बता सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and all the very best to your C S I R examination. Bye bye.